बहादुर। पाठ प्रवेश। बाल श्रम कानूनन अपराध है। फिर भी निम्न वर्ग की मजबूरियों का लोग फ़ायदा उठाना चाहते हैं। छोटी अवस्था में मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए उन्हें मानसिक तथा शारीरिक पीड़ाएँ झेलनी पड़ती हैं। लोग मासूम नौकरों से काम भी लेते हैं और झूठे आरोप लगाकर भावनात्मक आघात देते हैं। ईमानदार और मेहनती लोगों को सम्मान और स्नेह देना चाहिए। उनके साथ सहानुभूति रखनी चाहिए।
सहसा मैं काफ़ी गंभीर हो गया था, जैसा कि उस व्यक्ति को हो जाना चाहिए जिस पर एक भारी दायित्व आ गया हो। मेरे सामने खड़ा था ठिगना, गोरे रंग का बारह तेरह वर्ष की उम्र का लड़का। खाकी नेकर और सफ़ेद कमीज पहने था। उसे मेरे साले साहब लेकर आए थे। निर्मला चमकती दृष्टि से कभी लड़के को देखती, कभी मुझको और कभी अपने भाई को। नौकर रखना कई कारणों से बहुत ज़रूरी हो गया था। मेरे सभी भाई और रिश्तेदार अच्छे ओहदों पर थे और उन सभी के यहाँ नौकर थे। मैं जब बहन की शादी में घर गया तो वहाँ नौकर का सुख देखा था और फिर निर्मला की तबीयत भी अक्सर खराब हो जाया करती थी। तुम्हारा नाम क्या है जी? मैंने पूछा।
दिल बहादुर साहब।
उसके स्वर में मीठी झंझनाहट थी। मैंने उसे कुछ हिदायतें दी कि इस घर को अपना घर समझे। अगर यहाँ रह गया तो ढंग शऊर सीख जाएगा। घर के लड़कों की तरह पढ़ लिख जाएगा और ज़िंदगी सुधर जाएगी। बहादुर बहुत ही हंसमुख और मेहनती निकला। उसके आने से घर में वैसा ही उत्साहपूर्ण वातावरण छा गया था, जैसा कि प्रथम बार तोता, मैना या पिल्ला पालने पर होता है। निर्मला ने बहुत उदारतापूर्ण उसके नाम में से दिल शब्द उड़ा दिया। धीरे धीरे वह घर के सारे काम करने लगा। जब मैं शाम को दफ्तर से आता तो घर के सभी लोग मेरे पास आकर दिन भर के अपने अनुभव सुनाते थे। बाद में वह भी आता था। कई बार मेरी ओर देखकर सिर झुका लेता और धीरे धीरे मुस्कुराने लगता। निर्मला कभी कभी उससे पूछती थी।
बहादुर, क्या तुम्हें अपनी माँ की याद आती है?
नहीं,
क्यों?
निर्मला ने पूछा,
वह मारती थी।
इतना कहकर वह खूब हंसता था, जैसे मार खाना खुशी की बात हो।
तब तुम अपना पैसा माँ के पास भेजने को क्यों कहते हो?
निर्मला ने पूछा,
माँ बाप का कर्जा तो जन्म भर भरा जाता है।
वह और भी हंसने लगता है। निर्मला ने उसको एक फटी पुरानी दरी और चादर दे दी थी। शाम को काम धाम करने के बाद भीतर के बरामदे में एक टूटी हुई बंसखट पर अपना बिस्तर बिछाता। इसके बाद कुछ और भी चीज़ें उसकी जेब से निकलकर उसके बिस्तर पर सज जाती थीं। कुछ गोलियाँ, पुराने ताश की एक गड्डी, कुछ खूबसूरत पत्थर के टुकड़े, कागज़ की नावें। वह कुछ देर तक खेलता था। दिन मज़े से बीतने लगे। मैं अपने को बहुत ऊँचा महसूस करने लगा। निस्संदेह, बहादुर की वजह से सबको आराम मिल रहा था। घर खूब साफ़ और चिकना रहता। कपड़े चमाचम सफ़ेद। किसी को मामूली काम करना होता तो वह बहादुर को आवाज़ देता, बहादुर, एक गिलास पानी। बहादुर, पेंसिल नीचे गिरी है, उठा। इसी तरह की फरमाइशें। मेरा बड़ा लड़का किशोर काफ़ी शान शौकत और रौब दाब से रहने का कायल था और उसने बहादुर को अपने कड़े अनुशासन में रखने की आवश्यकता महसूस कर ली थी। फलतः उसने अपने सभी काम बहादुर को सौंप दिए। सवेरे उसके जूते पर पॉलिश लगनी चाहिए, कॉलेज जाने से पहले साइकिल की सफ़ाई ज़रूरी थी, उसकी फरमाइशों में यदि कोई गड़बड़ी हो जाती तो किशोर उस पर हाथ छोड़ देता। रोज ही कोई ना कोई ऐसी बात होने लगी जिसकी रिपोर्ट पत्नी मुझे देती। किशोर को मना किया, पर वह नहीं माना तो मैंने यह सोचकर छोड़ दिया कि थोड़ा बहुत तो चलता ही रहता है। लेकिन कुछ दिनों बाद एक और गड़बड़ी शुरू हुई। निर्मला को मोहल्ले की किसी औरत ने यह सिखा दिया कि परिवार के लिए रोटियाँ बनाने के बाद वह बहादुर से कहे कि वह अपनी रोटी खुद बना लिया करे, नहीं तो नौकर चाकर की आदत खराब हो जाती है। यह बात निर्मला को जंच गई थी और रात में उसने ऐसा ही प्रयोग किया। वह अपनी रोटियाँ बनाकर चौके में से उठ गई। बहादुर का मुँह उतर गया। वह चूल्हे के पास सिर झुकाकर चुपचाप खड़ा रहा, पर उसने अपने लिए रोटी नहीं बनाई। रात भर वह भूखा ही रहा। पर सवेरे उठकर वह पहले की तरह ही हंसने लगा। उसने अंगीठी जलाकर अपने लिए रोटियाँ सेकी। अपनी बनाई मोटी और भद्दी रोटी को देखकर वह खिलखिलाने लगा। फिर रात की बची हुई सब्ज़ी से उसने खाना खा लिया। लेकिन निर्मला का हाथ खुल गया। बहादुर से कोई भी गलती होती तो वह उस पर हाथ चला देती। उसको मारने वाले अब घर में दो व्यक्ति हो गए थे और कभी कभी एक गलती के लिए उसको दोनों मारते। मैं कभी कभी इसको रोकना चाहता, फिर यह सोचकर चुप लगा जाता कि नौकर चाकर तो मारपीट खाते ही रहते हैं। बरसात बीत गई थी। आकाश दर्पण की तरह स्वच्छ दिखाई देता। मैंने बहादुर की माँ के पास चिट्ठी लिखी थी कि तनख्वाह के पैसे भेज दिया करूँगा, पर वहाँ से कोई जवाब नहीं आया।
फिर मैंने बहादुर से कह दिया था कि उसका पैसा मेरे पास जमा रहेगा, जब घर जाएगा तो लेता जाएगा। एक दिन रविवार को मेरी पत्नी के रिश्तेदार आए। अचानक रिश्तेदार की पत्नी बोली,
मैंने रिक्शे वाले को पैसे देने के बाद यहाँ ग्यारह रुपये रखे थे, पता नहीं मिल नहीं रहे। जरा इससे पूछिए ना, इधर आया था, फिर तेज़ी से बाहर चला गया।
अरे नहीं, वह ऐसा नहीं है। मैंने बहादुर की ओर तिरछी दृष्टि से देखा, वह सिर झुकाकर आटा गूंथ रहा था। उसके चेहरे पर संतुष्टि एवं प्रफुल्लता थी। तुमने यहाँ से रुपए उठाए थे? मैंने कड़े स्वर में पूछा।
मैंने नहीं लिया बाबूजी।
बहादुर का मुँह काला पड़ गया। पता नहीं मुझे क्या हो गया था। मैंने सहसा उछलकर उसके गाल पर एक तमाचा जड़ दिया। मैं आशा कर रहा था कि ऐसा करने से वह बता देगा। तमाचा खाकर वह गिरते गिरते बचा। उसकी आँखों से आँसू गिरने लगे।
मैंने नहीं लिया।
वह सुबकता हुआ बोला, इसी समय रिश्तेदार साहब ने एक अजीब हरकत की।
अच्छा छोड़िए, इसे पुलिस के पास ले जाता हूँ।
इतना कहकर वे बहादुर का हाथ घसीटते हुए दरवाजे के बाहर ले गए।
देखो, तुम मुझे बता दो, मैं कुछ नहीं करूँगा, बल्कि तुम्हें इनाम में दो रुपए दे दूँगा।
इसके बाद निर्मला ने भी उसको डराया, धमकाया और दो चार तमाचे जड़ दिए, पर वह नहीं नहीं करता रहा। इस घटना के बाद बहादुर काफ़ी डांट फटकार खाने लगा। किशोर तो जैसे उसकी जान के पीछे पड़ गया था। वह उदास रहने लगा और काम में लापरवाही करने लगा था। एक दिन मैं दफ्तर से विलंब से आया। निर्मला आँगन में चुपचाप सिर पर हाथ रखकर बैठी थी। आँगन गंदा पड़ा था। बर्तन बिना मझे मले हुए पड़े थे।
बहादुर भाग गया।
निर्मला मुझे देखते ही बोली, भाग गया? क्यों? मैंने पूछा।
पता नहीं, आज तो कुछ हुआ भी नहीं था। वह सिलबट्टा लेकर बरामदे में रखने जा रहा था कि सिल हाथ से टूटकर गिर गई और दो टुकड़े हो गई। शायद इसी डर से भाग गया कि सब मारेंगे।
निर्मला ने बताया, कुछ ले गया? मैंने पूछा।
यही तो अफसोस है, कोई अपना भी सामान नहीं ले गया है। उसके कपड़े, उसका बिस्तर, उसके जूते सभी छोड़ गया।
निर्मला बोली, और वे ग्यारह रुपए? मैंने पूछा।
अरे वह सब झूठ है। मैं तो पहले से ही जानती थी कि वे लोग बच्चे को कुछ देना नहीं चाहते, इसलिए अपनी गलती और लाज छिपाने के लिए यह प्रपंच रच रहे थे। उन लोगों को क्या मैं जानती नहीं? कभी उनके रुपये रास्ते में गुम हो जाते हैं तो कभी घर में छूट जाते हैं। किशोर को भी बड़ा अफसोस है। उसने सारा शहर छान मारा, वह नहीं मिला।
किशोर कहने लगा,
अम्मा, एक बार भी अगर बहादुर आ जाता तो मैं उसको पकड़ लेता और कभी जाने न देता, उससे माफ़ी मांग लेता और कभी नहीं मारता।
निर्मला आँखों पर आंचल रखकर रोने लगी। सच, अब ऐसा नौकर कभी नहीं मिलेगा। मुझे एक अजीब सी लघुता का अनुभव हो रहा था। यदि मैं न मारता तो शायद वह न जाता।